वीर सिपाहियों के लिए, मेरे वीर सैनिकों के लिए, और जो भावी सैनिक हैं, भावी मेरे देशभक्त जो भारत माता की सेवा करने के लिए इस बार पूरी तरीके से पेपर को फतेह करके और अपने अपने माता पिता के नाम को रोशन करके भारत माता की सेवा के लिए वर्दी पहनकर तैयार होकर जाने वाले हैं। ऐसे मेरे प्यारे मेरे प्यारे वीरों के लिए बहुत बहुत प्यार और बहुत सारा आशीर्वाद। तो सभी प्यारे साथी एक बार आ जाओ जल्दी जल्दी से, जितने भी प्यारे बहन भाई हैं सभी प्यारे बहन भाई एक बार जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाएंगे और बताएंगे कि क्या आप लोग तैयार हो। मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस सेशन की बात कर लेते हैं। तो सेशन में आप सभी लोग इस बात को जानते हैं कि आज हमारा Dice का दूसरा भाग है। सबसे पहले मुझे सच सच बताना कि क्या कल की क्लास यहां पर सेट हो चुकी है? जल्दी से बताओ, क्या सब कुछ ओके है? कल की क्लास बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आप लोग सीख चुके हैं? तब मैं आज की क्लास स्टार्ट करूंगा। एक बार प्यारा सा थम्स अप तो आप लोगों को भेजना ही पड़ेगा, और इसमें बिल्कुल ये मानने की आवश्यकता नहीं है कि भैया आप थम्स अप की बोलते हैं, क्योंकि हमारे और आपके मध्य एकमात्र यही साधन है जिससे मैं आपके मन की बात समझ पाऊं। समझ में आ रहा है तो हाँ भैया, समझ में आ रहा है तो ना भैया, दोबारा पढ़ेंगे यार, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ सब आपस में घर की बात है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि एक मैं ऐसे बता दूंगा मैं टीचर हूँ ये सब चीज नहीं। हमारा एक परिवार है, आपको जब तक समझ में नहीं आएगा मैं पढ़ाता जाऊंगा, ठीक है ना। अब ध्यान से सुनो, मैं अगर आज की इस क्लास की बात करूं तो एक एक चीज को बड़े ही गौर से हम लोग समझेंगे। और गौर से समझने की आवश्यकता यह है कि कल की क्लास में मैंने आपको जो पढ़ाया था, सबसे पहले एक बार टाइम टेबल पर नजर आज और डाल लेते हैं। मैथ की क्लास सुबह सवा आठ बजे राहुल सर के द्वारा, हिंदी की क्लास साढ़े नौ बजे नवीन सर के द्वारा, ग्यारह बजे रीजनिंग की क्लास अभी चल रही है, बारह बजे हिस्ट्री, एक बजे ज्योग्राफी, छह बजे फिर से मैथ्स, सात बजे पॉलिटी और नौ बजे साइंस की क्लास आप लोगों की होती है। ठीक है, टाइम टेबल सबको पता होगा, जिनको पता नहीं है वो यहां पर देख सकते हैं। ठीक है मेरे भाई, अब इसके बाद की बात करूं तो ये आपको पता है ही कि छह सात आठ में डेमो चल रहा है, उसके बाद डेमो समाप्त हो जाएगा तो आपका बैच सात सौ निन्यानवे का हो जाएगा। अभी छह सौ चालीस रुपए में आपको ये बैच मिल जाता है।
नेक्स्ट सिलेबस कल मैं डिस्कस कर चुका था और बढ़िया तरीके से आपको यह भी बता चुका था कि भाई क्या क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं, किस तरीके से। आज भी हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, माता सरस्वती का वंदन करते हैं, जय मां शारदे। हम जो पढ़े हैं वो सब कुछ हमारी समझ में आए, क्योंकि माता सरस्वती के आशीर्वाद के बिना कुछ भी <coughs> कुछ भी संभव नहीं है। ठीक है, तो माता सरस्वती के दर्शन करते हुए हम आगे क्लास पर बढ़ते हैं। कल की क्लास में मैंने आप लोगों को जो चीज सबसे लास्ट में कराई थी उसकी एक बार चर्चा कर लेते हैं। सबसे लास्ट में मेरे प्यारे वीर मैंने आपको रोटेशनल रूल अर्थात घूर्णन का नियम पढ़ाया था, जिसमें किसी के भी अपोजिट पूछ ले फर्क नहीं पड़ता है। यही बात थी। अब गौर से सुनो, अगर मैं आप लोगों से कहूं एक क्वेश्चन की बात, जैसे मैंने यहां पर Dice बनाया तो एक क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं जो कि कल की क्लास के ही आधार पर है। तो प्यारे दोस्तों, जैसे यहां पर मैंने चार लिखा, यहां पर एक लिखा, यहां तीन लिखा, यहां पांच लिखा, यहां दो लिखा और यहां पर मैंने यहां पर मैंने लिख दिया, यहां पर मैंने लिख दिया चार। ठीक है, अब मुझे यहां पर अपोजिट निकालने हर एक नंबर के। ऐसा नहीं कि आप केवल मुझसे कहो भैया चार के अपोजिट बता दूंगा, ये सारी चीजें नहीं, मुझे ओवरऑल सबके अपोजिट बताइएगा आप लोग एक बार। जब आप लोग ओवरऑल सबके अपोजिट बताएंगे तो आप लोग बोलेंगे कि ये चार है और ये चार है, तो जो कॉमन नंबर होता है उसे ऊपर नीचे लिखा जाता है मेरे वीर, आप लोग जानते हैं। जब जब चार से क्लॉकवाइज चलेंगे तो आप बोलेंगे भैया चार से एक आया, और आप बोलेंगे कि यहां पर मेरे वीर एक से तीन आएगा, तो चार एक तीन आएगा। मैं इसे चार एक और तीन लिखूंगा। आगे मेरे शेर आप बोलेंगे कि चार से पांच और पांच से दो, तो चार से पांच और पांच से दो। ठीक है, अब अब चार के सामने मुझे चार दिखाई दे रहा है। कभी ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि सेम नंबर आमने सामने हो, तो इसे हटाकर जो अभी नहीं आया है वो आएगा, तो मैं यहां पर छह लिख दूंगा। मेरी समझ में एक बात आई कि चार के विपरीत छह है, एक के विपरीत पांच है और तीन के विपरीत दो है। यहां तक मैं पिछली क्लास में अर्थात कल आपको हर चीज समझा चुका था। मैं नेक्स्ट अगले अगले पॉइंट पर आगे बढ़ता हूं, गौर से समझिएगा। यहां पर जो तीसरा नियम है, हमने आज के लिए बोला था कि हम इसे आज पढ़ेंगे। नियम को ध्यान से सुनना। जब आपके पास परीक्षा में चार चार Dice आते हैं, जब आपके पास तीन तीन Dice आते हैं, बहुत सारे Dice आते हैं, तो ये सबसे परफेक्ट और सबसे सटीक तरीका होता है जो मात्र दो सेकंड के अंदर, जी बिल्कुल दो सेकंड के अंदर आपके आंसर को टेक देता है घुटनों पर। ध्यान से सुनना कैसे।
ये जो नियम है ये क्या कहता है? उभयनिष्ठ का नियम होता है, तो कॉमन नियम हम इसे बोल देते हैं। प्यारे साथी, जब दोनों ही पासों में दो चीजें समान हो, ठीक है, जब दोनों ही पासों में दो चीजें समान हो, जबकि जबकि तीसरी चीज के तीसरी चीज के विपरीत पूछा जाए तो तो दोनों समान हैं। तो जो दोनों समान है, मैंने बोला दो कॉमन है, डबल कॉमन आएंगे इसमें, तो जो दो समान हैं उनको एक दूसरे से काट दिया जाता है, काट दिया जाता है, जबकि जबकि शेष बची हुई दोनों सतहों को एक दूसरे के विपरीत कर दिया जाता है। ये तो रही एक परिभाषा, ये तो रही एक परिभाषा, लेकिन इस परिभाषा का सार क्या है, इसका तात्पर्य क्या है, वो सुनो। मानकर चलो कि मेरे पास यहां पर दो Dice है, मानकर चलो कि मेरे पास यहां पर दो Dice हैं, गौर से समझने की कोशिश करना। यहां पर मैं बी लिख देता हूं, यहां ए लिख देता हूं और यहां मैं सी लिख देता हूं, यहां मैं सी लिख देता हूं, यहां मैं बी लिख देता हूं, यहां मैं ई लिख देता हूं। गौर से सुनो, गौर से सुनेंगे मेरे सभी प्यारे साथी। मैंने आपसे कहा, मैंने आपसे कहा कि भाई साहब मुझे ई के विपरीत बताना है कि ई के विपरीत क्या होने वाला है, ई के विपरीत क्या होगा। तो पता है आप लोग क्या कहोगे? आप लोग कहोगे भैया ई के पास यहां पर बी और सी है। तो मेरे वीर गौर से सुनो, ई के पास यहां पर बी और सी है और आप लोग चेक करो कि यहां पर भी बी और सी है। नियम क्या कहता था ये? नियम क्या कहता था? नियम कहता था जब दोनों ही पासों में दो चीजें समान हो, तो दोनों पासों में दो चीजें समान है, यहां पर सी और बी है, यहां पर सी और बी है, तो ये दोनों की दोनों समान है। मैंने कहा जबकि तीसरी चीज के विपरीत पूछा जाए, तीसरी कौन बची? बी और सी समान है तो तीसरी ई ही तो बची। ए के विपरीत भी पूछा जा सकता था, ई के विपरीत किसी एक नंबर के, किसी एक नंबर के विपरीत पूछा जा सकता है। क्या कह रहा है? तो जो दोनों समान है, दोनों समान कौन है? बी और सी, बी और सी, उनको एक दूसरे से काट दिया जाता है। तो यहां पर इन दोनों को आपस में मैं इस तरीके से खत्म कर दूंगा, जबकि शेष बची हुई दोनों सतहों को एक दूसरे के विपरीत कर दिया जाता है। तो कौन-कौन बचा मेरे दोस्तों? यहां ई बचा, यहां ए बचा। तो ई के विपरीत ए, अर्थात यही मेरे प्रश्न का आंसर होगा।
यही मेरे प्रश्न का आंसर होगा। मैं उम्मीद करूंगा कि मेरे किसी भी भाई को दिक्कत नहीं होगी और आप मुझे एक बार इस चीज का विश्वास दिलाएंगे कि भैया अब हम इसे कभी गलत नहीं करेंगे, हम क्वेश्चनों पर चलेंगे। और अब अब इतना कुछ पढ़ाने के बाद Dice किस तरीके से घुटनों पर आता है वो मैं अब आपको सिखाने जा रहा हूं। दुनिया की कोई ताकत तुम्हें तुम्हें गलत क्वेश्चन के लिए प्रेरित नहीं कर सकती। मैं वादा करता हूं आप सही ही करके आएंगे और जल्दी ही करके आएंगे। क्वेश्चनों पर चल रहे हैं, आप लोगों को करने हैं अब क्वेश्चन। जिनको समझ नहीं आता है बिल्कुल पेन को अलग रख दो, मेरी बातों को गौर से सुनो, फिर हर चीज आप कर सकते हैं। क्लास को शेयर कर सकते हैं तो एक बार शेयर जरूर कर देना। एक बार सभी मेरे प्यारे साथी पांच लोगों तक क्लास को शेयर कर सकते हैं तो कर देना, नहीं कर सकते हैं तो कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। प्यारे दोस्तों, आज की क्लास के इस पहले क्वेश्चन को गौर से सुनो और, और कोशिश करना कि जो तीसरा नियम बताया है उससे आप क्वेश्चन कर सको। गौर से समझेंगे। जैसे जैसे यहां पर क्वेश्चन आ रहा है, जो जब दो से जब प्रश्न में दो से अधिक पासे दिए तो ज्यादा दिए गए, चार के विपरीत पूछ रहा है। क्वेश्चन कह रहा है भाई साहब चार के विपरीत क्या होगा। यहां पर एक चीज समझो, मैंने यहां पर गौर से देखा कि चार कहां है, चार को गौर से देखो चार कहां है, तो चार चार यहां है। चार के पास लॉजिक चार Dice है। भाई मुझे चार Dice से मतलब नहीं है, मुझे केवल दो Dice से मतलब है। और सबसे पहला वार मैं उन दो Dice पर करूंगा जिनमें डबल कॉमन का नियम लग सकता है, डबल कॉमन का नियम लग सकता है। तो यहां ध्यान से देखो, चार के पास छह और पांच लिखा हुआ है। सर छह और पांच तो यहां भी लिखा हुआ है। ये दोनों Dice, ये दोनों Dice चीख चीख कर कहते हैं कि आओ आओ और हम छह पांच को शहीद कर दो। जैसे ही छह पांच से छह पांच खत्म, ये चार है, ये एक है, यही आंसर है। और मेरे दोस्त चार के विपरीत जो जवाब हो गया वो एक हो गया। किसी को थोड़ी सी भी दिक्कत है तो मुझे बता दो। कहोगे भैया पहले वाले की और और लास्ट वाले की जरूरत नहीं पड़ी क्या? मैं कहूंगा पड़ती तो तुम्हारे सामने मैं प्रयोग नहीं करता क्या? जरूरत नहीं है। क्लास आज की तुम्हें कॉन्फिडेंस देगी। कल की क्लास में तुमने चीजें सीखी थी, आज की क्लास तुम्हें कॉन्फिडेंस देगी। और कल जब Dice की क्लास लूंगा तो तुम दुनिया के सामने कह पाओगे कि Dice का कोई भी क्वेश्चन मैं कर सकता हूं, बल्कि कर नहीं सकता दूसरे को भी सिखा सकता हूं। इतना आपको मैं बना दूंगा। एग्जाम का लेवल यहां होगा तो मैं आपको यहां तक सिखा के चलूंगा, इस बात की परेशानी नहीं लेनी है। दूसरा क्वेश्चन यहां पर गौर से समझेंगे।
कह रहा है डी के विपरीत क्या होगा। बहुत आसान सी भाषा में हम इस क्वेश्चन का आंसर कर रहे होंगे। कह रहा है डी के विपरीत क्या है, गौर से समझना। तो मैंने आप लोगों से कहा कि डी के विपरीत पूछ रहा है। सर सबसे पहले चार Dice हैं, चार Dice हैं, माइंड में एक चीज आनी चाहिए, माइंड में एक चीज आनी चाहिए कि ये चार Dice हैं, डी के पास यहां पर सी और ई है। यहां चेक करने पर पता चला कि डी के पास, डी के पास सी और ई है। मैं यहां चेक करता हूं तो सी और ई यहां पर भी है, सी और ई से सी और ई खत्म, इन दोनों ही Dice ने आंसर दे दिया। ये डी बचा, ये ए बचा। मेरे प्यारे दोस्तों, ए आपके क्वेश्चन का कंफर्म सही आंसर हो चुका है। कोई दिक्कत यहां तक ना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, वेरी गुड, बहुत ही शानदार, शानदार। नेक्स्ट क्या है, इस क्वेश्चन को एक बार गौर से समझो। अब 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 एक बार कॉपी पेन रोककर, कमेंट रोककर मेरी बात सुन लो, गौर से सुनना मैं क्या बताना चाहता हूं। मैंने आप लोगों से कहा कि यार तीन के विपरीत क्या होगा, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्वेश्चन कह रहा है तीन के विपरीत क्या होगा, तो गौर से सुनना। तीन के पास तीन यहां है नहीं, तीन यहां है नहीं, तीन ये है। मैंने गौर से देखा, मैंने गौर से देखा कि तीन के पास एक और छह है, तीन के पास एक और छह है। प्यारे दोस्तों एक और छह ना यहां ना यहां। तो सर जो आप नियम लगा रहे थे ना अभी, जो आप डबल कॉमन लगाते थे ना, दो कॉमन लेके काट देते थे, तीसरे वाले को अपोजिट बता देते थे, वो यहां कुछ भी ऐसा नहीं है, कुछ भी नहीं है ऐसा, वो नियम यहां फॉलो हो ही नहीं सकता। तो यहां पर कौन से नियम पे जाऊंगा? तुम्हें याद है एक घूर्णन का नियम पढ़ाया था मैंने, दो कॉमन मतलब दो Dice ऐसे जिनमें एक नंबर कॉमन है, कॉमन लेकर घड़ी की दिशा में घुमा लेते हैं। कुछ याद आया? आज की क्लास के स्टार्टिंग में भी बताया था, याद आया? तो गौर से सुनो, जैसे यहां पर मैंने देखा, एक और चीज मैं तुम्हें बताने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे बच्चे हैं एक कंफ्यूजन में चले जाते हैं, वो सोचते हैं एक और पांच छह, पांच चार नौ, चार और एक पांच, वो सोचते हैं यार कि सात नहीं बन रहा तो ये मानक पासा है। ना ना ना, ये तीन पासे अलग अलग नहीं है, ये एक ही पासे की दो अलग अलग स्थितियां हैं। एक ही पासे की तीन अलग अलग स्थितियां हैं, तीन आ जाओ चार आ जाओ, अलग अलग स्थितियां होती हैं, केवल रोटेट होता है। अगर यहां पर यह चीज सिद्ध हो रही है पांच और दो सात, इन तीनों में से कोई से एक Dice में अगर सात बन जाए तो कंप्लीट रूप से पूरा पासा साधारण पासा होगा, मानक नहीं होगा, मानक नहीं होगा। तीन स्थिति हो, चार हो एक क्वेश्चन के अंदर, गौर से सुन लो, किसी एक स्थिति में अगर यह बात सिद्ध होती है कि वो साधारण पासा है, अर्थात किसी एक स्थिति में कोई सी दो सतह सात का योगफल बनाती है, तो कंप्लीट रूप से पूरी की पूरी स्थिति साधारण हो जाती है, पूरा पासा साधारण हो जाता है, फिर बाकी किसी में दिखे या ना दिखे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब सुनो, यहां पर गौर से सुनना, मैं यहां पर गौर से देखता हूं तो पहले और दूसरे की तुलना करो। पहले एक पांच चार पांच छह दो, ओहो, इन दोनों में, इन दोनों में पांच कॉमन है, इन दोनों में, इन दोनों में पांच कॉमन है। बहुत बढ़िया। और जो कॉमन होता है उसके साथ हम क्या करते हैं, जैसे ये पांच है तो पांच को ऊपर नीचे लिखते हैं, बोलो हाँ या ना। मैंने पांच को ऊपर नीचे लिख दिया इस इन दोनों को। उसके बाद क्या बोला था, घड़ी की दिशा में चलेंगे, चलो चलो चलो। तो पांच से क्या आया चार, और चार से क्या आया एक। मेरे प्यारे दोस्तों पांच चार एक, पांच चार एक, और ये आया पांच से छह, छह से दो, तो ये आया पांच छह दो। अपोजिट तीन के पूछ रहा है, पांच के सामने पांच तो नहीं आएगा, बचा कौन है, जो बचा है तीन उसे लिख दो। आपसे क्या बोला था, आपसे बोला था कि तीन के विपरीत क्या है। मैंने आपको, मैंने आपको हर एक के विपरीत निकाल के दिखाया है। तीन के विपरीत पांच है, छह के विपरीत चार है, दो के विपरीत एक है। आपसे केवल तीन के विपरीत पूछा था, तो तीन के विपरीत जो निकल कर आया है वो पांच निकल कर आया है। मैं उम्मीद करता हूं तुमने ये आंसर करेक्ट ही किया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत ही शानदार। नेक्स्ट आ जाऊं, आज की क्लास के अगले प्रश्न पर चलूं। लो भाई साहब छाप दो इसे जल्दी से। चार Dice हैं, चार Dice हैं भाई, कैसे बोलोगे? पहले वाले में कैसे बोलोगे? चेक करोगे क्या कि तीन दो पांच दो छह आठ छह तीन नौ सात नहीं बन रहा, क्या मानक बना दूं ना? आप लोग यहां देखो पांच और दो सात। मैंने कहा ये एक ही पासे की अलग अलग चार स्थितियां हैं मेरे प्यारे दोस्तों, और अगर हैं, अगर हैं तो सीधी सी कहानी ये है कि ये सभी की सभी मानक नहीं हो सकती, फिर सभी सामान्य हो जाएंगी, किसी एक स्थिति में भी ये बात सेट है। तो, तो नियम पर चलो एक बार, सवाल की यहां बात कर लेते हैं। सवाल कहता है कि भाई कौन सी फलक है जो तीन के विपरीत होगी। मैंने यहां पर गौर से देखा, यहां तीन के पास दो और छह है, दो और छह, दो छह नहीं है, दो छह नहीं है, दो छह नहीं है।
यहां तीन के पास छह और एक है, छह और एक नहीं है, छह एक नहीं है, छह एक नहीं है। तीन के पास पांच और एक है, पांच एक कहीं भी नहीं है। तो मेरे मन में ख्याल आया कोई सी दो ऐसी लेके आओ ना जिसमें एक नंबर कॉमन हो, एक ही कॉमन होना चाहिए बस। तो आप लोग कहेंगे भैया सीधी सी कहानी है, तीन दो छह, दो पांच चार, पहले दोनों को चेक कर लो, दो नंबर कॉमन है, दो नंबर कॉमन है। तो आप कहेंगे कि दो को ऊपर नीचे नोट डाउन कर लो, दो को ऊपर नीचे नोट डाउन कर लो। दो से जब घुमाओगे तो ये आएगा दो छह तीन, क्या दो छह तीन। तो मैंने कहा दो छह तीन, और जब आप यहां घुमाओगे तो ये आएगा दो पांच चार, क्या बोलेंगे दो पांच चार, दो पांच चार। अपोजिट निकल चुके हैं, दो के सामने दो तो नहीं होगा, बचा कौन है एक, दो का अपोजिट एक है, छह का पांच है, तीन का चार है। तो तीन के विपरीत क्या होगा, चार होगा, जवाब ए ऑप्शन होगा। अब सुनो, अब अब मेरी बात को गौर से सुनो। कुछ लोगों के मन में अब एक ख्याल आएगा, कुछ लोग सोचेंगे क्यों जी तुमने पहले दो Dice में दो को कॉमन ले लिया, मैं तो ना ले रहा पहले दोनों में, मैं तो पहले दो Dice को नहीं लेना चाहता, मैं तो मैं तो ये चाहता हूं, मैं तो ये चाहता हूं कि यहां दो पांच चार है, यहां तीन छह एक है, यहां दो पांच चार है, पांच तीन एक है, जो ये वाला Dice है दूसरा और चौथा, मैं तो ये चाहता हूं, मैं तो ये चाहता हूं कि मैं इन दोनों Dice में दो पांच चार, पांच तीन एक, पांच कॉमन ले लूं। कुछ बच्चों के मन में आ सकती है ये चीजें कि भैया पांच अगर इन दोनों में कॉमन लिया जाए तो क्या यही आंसर आएंगे? हंड्रेड परसेंट आएंगे। बात आ रही है समझ में? तो मैंने आप लोगों से बोला, मैंने आप लोगों से बोला कि ये दो पांच चार, तो यहां पर क्या है, यहां पर क्या आएगा, ये पांच कॉमन लेके देख लो, पांच ये और पांच ये वाला, उदाहरण के लिए बता रहा हूं जस्ट इस चीज को। तो ये आया पांच चार दो, पांच चार दो घड़ी की दिशा में, पांच तीन एक, ये आया पांच तीन एक, ये छह आया। चेक कर लो, पांच के अपोजिट छह, पांच के अपोजिट छह, तीन के अपोजिट चार, तीन के अपोजिट चार, दो के अपोजिट एक, दो के अपोजिट एक, खत्म कहानी। कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब यह है कि आप लोग बेहतर तरीके से चीजों को कर पा रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और सुनो, अलग अलग Dice से थम्स अप करके बताओ, बात आ रही है समझ में? अलग अलग Dice से अलग अलग आंसर आ रहे हैं। जैसे मैंने पहले दो लिए तो ये आंसर, दूसरा चौथा लिया तो कोई अलग आंसर आ रहा होता, तो फिर निश्चित रूप से वो क्वेश्चन ही गलत होता। आयोग जब कभी पेपर में क्वेश्चन देता है उसमें कभी फर्क नहीं होता, लेकिन मैंने बहुत सारी बुक में ये चीज देखी है, इस चीज को देखा है कि यार कई बुक में पहले दो ले रहे हैं तो आंसर कोई और आ रहा है, दूसरा तीसरा ले रहे हैं तो आंसर कोई और आ रहा है, पहला चौथा ले रहे हैं तो आंसर कोई और आ रहा है। फर्क नहीं पड़ना चाहिए, फर्क पड़ रहा है तो उस क्वेश्चन में एरर है, वो किताब वाले भैया ने वैसे ही बना दिया जल्दबाजी में, वो एक अलग मामला है, मैं किसी का किसी की बुराई नहीं कर सकता, लेकिन एक दो किताब में ऐसा हो जाता है, वो एक अलग मामला है, ठीक है प्यारे साथी। लेकिन आयोग के क्वेश्चन में कभी भी गलती नहीं मिलती, प्रीवियस ईयर के किसी क्वेश्चन में गलती नहीं मिलती। कभी-कभी जल्दबाजी में शायद मैं भी ऐसे क्वेश्चन बनाऊं चार आकृति, तो हो सकता है मुझसे भी गलती हो जाए, वो कोई बड़ी बात नहीं है, व्यक्ति से ही गलती होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इस प्रश्न पर बढ़ते हैं, थोड़ा सा गौर से समझेंगे, थोड़ा सा गौर से समझेंगे एक बार क्वेश्चन को। चार Dice दिए हुए हैं, यहां पर क्वेश्चन के अंदर मैं चेक कर पा रहा हूं तो चार Dice दिए हुए हैं। दिए गए पासे में फलक छह के विपरीत कौन सी संख्या आएगी? तो प्यारे साथी यहां छह के पास पूछ रहा है क्या आएगा। छह के पास पहले डबल कॉमन लगाकर देखूं तो छह यहां है नहीं, छह है नहीं, छह के पास पांच तीन है, पांच तीन यहां ये रहा, मिल गया। छह के पास पांच तीन है, छह के पास पांच तीन है, और जैसे ही मुझे पांच तीन मिला मैं पांच तीन से पांच तीन को खटाखट खटाखट गलत कर दूंगा, काट दूंगा। तो यहां छह बचेगा, यहां चार बचेगा, और मेरे क्वेश्चन का आंसर मैं क्या लगा रहा हूंगा, चार, option number A confirm correct answer हो रहा होगा। कोई दिक्कत यहां तक? कोई भी दिक्कत, कोई भी दिक्कत परेशानी आपको ना होनी भी नहीं चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आओ, एक बार इस क्वेश्चन पर आ जाओ। ये क्या कह रहा है भाई, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, एक बार इस क्वेश्चन को फोकस करते हैं। यहां पर चार लिखा है, ये छह लिखा है, ये एक लिखा है, ये छह लिखा है, पांच लिखा है, दो लिखा है। क्वेश्चन मुझसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि भैया तीन वाले फलक के तीन, तीन की बात कर रहा है, तीन वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सी संख्या होगी, तीन के विपरीत पूछ रहा है। आराम से करना, आराम से। तो यहां पर चेक करेंगे एक बार, दोनों में स्थितियों में चेक करने पर पता चलता है कि छह नंबर कॉमन है, छह नंबर कॉमन है। तो मैंने मैंने छह को ऊपर नीचे नोट कर लिया। उसके बाद वही जिंदाबाद घड़ी की दिशा छह एक चार। यहां पर क्या लिखा मैंने? मैंने लिखा छह एक और चार। यहां इसके बाद बढ़ते हैं तो छह से पांच और पांच से दो, अर्थात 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 छह से पांच, पांच से दो। अपोजिट पूछा था तीन के, तीन दिखाई नहीं दे रहा, एक्चुअल में वो छह के सामने है। सर आप तीन की बात करते हैं, मैं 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 यहां पर हर एक का अपोजिट निकाल चुका हूं। तीन का अपोजिट पूछता है छह जवाब है, पांच का पूछता है एक जवाब है, दो का पूछता है चार जवाब है, तीन का पूछा था छह जवाब है। कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत किसी भी साथी को? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। आज की क्लास का एक और चमचमाता क्वेश्चन आपके सामने, जिसका करना है आपको आंसर। सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बोलेंगे, सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बोलेंगे राइट आंसर क्या है। सवाल कह रहा है भाई, सवाल यहां पर कह रहा है भाई साहब, एक दर्शाने वाले फलक के विपरीत फलक पर क्या होगा। एक के विपरीत पूछ रहा है, एक के विपरीत पूछ रहा है। गौर से सुनो, गौर से सुनो। एक ये रहा, दो और तीन पास है, दो तीन यहां नहीं, दो तीन यहां नहीं। भाई फिर मैं फिर से कह देता हूं, तीनों में से अब उसे ढूंढ लो जिसमें एक कॉमन है। तो यहां पर है दो एक तीन, तीन चार पांच, ये पांच है, ठीक है, ये पांच है। तीन को कॉमन ले लिया जाएगा, तीन को कॉमन ले लिया जाएगा। जैसे ही मैंने तीन को कॉमन लिया, जैसे ही तीन को कॉमन लिया तो तीन को हमने ऊपर और नीचे रख लिया। मैं तीन से जैसे ही चला तो तीन से आया दो, दो से आया एक, तीन से आया दो, दो से आया एक, तीन से आया चार, चार से आया पांच, तीन से आया चार, चार से आया पांच, तीन के सामने तीन नहीं तो छह होगा। अपोजिट पूछा था एक के, जवाब होगा पांच, जवाब होगा पांच। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। वेरी गुड भाई, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ये स्पीड देखकर लग रहा है कि आप वाकई शानदार कर रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आओ, आज का अगला सवाल, आज का एक और अगला सवाल सभी मेरे प्यारे साथी गौर से समझेंगे, गौर से समझेंगे और बताएंगे इस प्रश्न का आंसर क्या है, इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा। एक बार सभी मेरे प्यारे साथी गौर से समझेंगे। कह रहा है कि बी के विपरीत क्या बोलेंगे, बी के विपरीत। मेरे शेर जल्दी से बता दो बी के विपरीत कौन सा अक्षर होगा, बी के विपरीत कौन सा अक्षर होगा। बी के पास एफ और डी है, F D F D F D कहीं नहीं है। बी के पास सी और डी है, सी और ओहो ओहो, ओहो कितना आसान है, कितना प्यारा तुझे रब ने बनाया, जी करे देखता रहूं। तो यहां पर आप लोग चेक करो, बी के विपरीत पूछ रहा था, सी और डी यहां पर मौजूद है, मैंने कहा सी और डी यहां पर मौजूद है, तो तुम लोग क्या कहोगे भैया जी डी और सी से डी और सी खत्म। क्या बोलेंगे कि सर इसमें डी और सी से डी और सी खत्म कर दो और जो जो यहां पर ई बचा है वही आंसर है। तो बोलेंगे सर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जिस पर ई लिखा हुआ है। कोई दिक्कत है ना? चलो आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें, आज की क्लास के अगले प्रश्न पर चलें। क्वेश्चन को गौर से समझ लो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत आसान सा क्वेश्चन लग रहा है। क्वेश्चन यहां पर पूछ रहा है एक के विपरीत कौन सा अंक होगा। जब पेपर में चार चार Dice आते होंगे और तुमने अभी तक Dice पढ़ा नहीं होगा तो तुम्हें यूं लगती होगी कैसे होते हैं चार Dice में तो सवाल भयंकर हो जाएगा, खूंखार हो जाएगा, समझ में नहीं आएगा। यार ऐसा हो जाएगा कि समझ में नहीं आएगा? कोई चीज तुम्हारे तुम्हारे हौसलों से बड़ी हो सकती है क्या? नहीं, कभी नहीं हो सकती। मेरे प्यारे शेर, आप मेहनत कर रहे हो तो उसका फल आपको जरूर मिलेगा। निश्चित रूप से आप बेहतर ही करके आओगे और करोगे निश्चित रूप से। देखो ध्यान से, तो मैंने कहा एक के विपरीत क्या है सर? यहां पर सीधी सी कहानी है कि कि अगर मैं एक के विपरीत बात करता हूं तो ये पांच और तीन है, मैं चेक कर पा रहा हूं पांच और तीन यहां है, पांच और तीन से पांच और तीन खत्म, एक बचा, दो बचा, एक और दो अपोजिट होंगे तो एक और दो अपोजिट है, सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, आ जाओ इस प्रश्न पर बढ़ जाते हैं। आ जाओ एक बार जल्दी से आ जाओ, एक बार इस प्रश्न पर बढ़ जाते हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है एन वाले फलक के विपरीत बता दो, एन के विपरीत बता दो भाई। तो मुझे ये बताओ परसेंट, परसेंट, डॉलर और N, and at the rate N, तो एन कॉमन है दोनों में, पहले और दूसरे में कौन कॉमन है? एन कॉमन है, पहले और दूसरे में एन कॉमन है। कल की क्लास का एक नियम बताया था, याद करो, उसका नाम था, उसका नाम था निकटतम का नियम। याद आया? किस किस को आया याद बताओ एक बार जल्दी से रिकॉल करने की कोशिश करते हैं। हाँ यार, निकटतम का नियम था, निकटतम का नियम कहता था कि दो Dice हैं, दोनों में एक कॉमन है और कॉमन के ही अपोजिट पूछ ले। याद आया? याद आया? बोलो। कॉमन के ही अपोजिट पूछ ले तो जो अंक दिखाई नहीं दे रहा है, जो अंक गायब है, वही आंसर होता है। याद आया? बोलो याद आया? तो मैंने आप लोगों से बोला एन, यहां कौन नहीं दिखाई दे रहा इन दोनों में, इन दोनों में कौन नहीं दिखाई दे रहा? सर ये जो हैज है ना तीसरे वाले में, ये यहां किसी में भी नहीं है, तो आप लोग डायरेक्ट लगा दो, डायरेक्ट आंसर कर दो, बिल्कुल टेंशन मत लो, बी ऑप्शन करेक्ट ही होगा। बहुत बढ़िया भाई।
नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं और गौर से समझते हैं, अगर ऐसे बिंदु आ जाए तो क्या करें। बिंदु भी तो आ सकते हैं, अभी तो कलर भी आ सकते हैं, बिंदु भी, अंक भी, अल्फाबेट भी, कुछ भी आ सकता है प्यारे दोस्तों, कुछ भी, एक्स वाई जेड कुछ भी, ठीक है। तो प्यारे साथी यहां पर आएंगे एक बार और समझेंगे, ध्यान से समझेंगे एक बार। तो मैंने आप लोगों से कहा कि एक बिंदु वाले, एक बिंदु वाले जो एक बिंदु है उसके विपरीत ये कितने बिंदु हैं, एक बिंदु है, ये एक दो तीन बिंदु है, ये तीन और दो पांच बिंदु है, ये एक बिंदु है, ये चार बिंदु है, ये दो बिंदु है। आपसे कह रहा है एक के विपरीत बताओ, ठीक है बता देंगे साहब, कोई दिक्कत नहीं है, हमें पता है कि एक ही कॉमन है, एक ही कॉमन है दोनों में, और एक के ही विपरीत पूछ रहा है। वही नियम लगेगा जो अभी अभी लगा के आ रहा हूं, वही नियम लगेगा जो अभी अभी लगा के आ रहा हूं। मैं बोलूंगा एक कॉमन है, एक के ही विपरीत पूछ रहा है, तो सीधी सी कहानी है, जवाब छह होगा क्योंकि वही दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो मैं आप सभी लोगों से जानना चाहूंगा कि अगर ये क्वेश्चन परीक्षा में आएंगे तो आप लोग कर देंगे कि नहीं? एक प्यारा सा करारा सा जवाब मुझे चाहिए कि आप लोग कर देंगे कि नहीं कर देंगे। जल्दी से मुझे एक बार बता दो, आप लोग बढ़िया तरीके से कर दोगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? बहुत बढ़िया, सभी का जवाब है यस सर, बिल्कुल कर देंगे। बहुत बढ़िया सर, तैयारी क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कहां से करें? भाई देखो सुनो, आप एक बार सिलेबस को खत्म होने दो, ठीक है, और जैसे ही सिलेबस खत्म होगा बाकी आप लोगों को क्वेश्चन दिए जाएंगे प्रॉपर, वहां से प्रैक्टिस कर लो। और मेरी जो पूरी कोशिश है, हाँ तुम लोगों को एक चीज और बता देता हूं, लगभग 10 जनवरी तक मेरा एक टारगेट है कि मैं आप लोगों के लिए, बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी भैया तुम खुद एक रीजनिंग की बुक निकालो जिसका कंटेंट सॉल्यूशन सब आपने तैयार किया हो। प्यारे दोस्त 10 जनवरी तक मेरी कोशिश है कि मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन बुक आप लोगों को दे सकूं जिसका कंटेंट और बाकी एक अलग ही लेवल का कंटेंट हो। प्यारे दोस्त पूरी तरीके से मेहनत चल रही है, जबरदस्त तरीके से। आप लोगों को ये सूचना दे देता हूं कि लगभग कोशिश है 10 जनवरी तक मैं आपको एक रीजनिंग की शानदार बुक दे दूं, ठीक है। अब तो खुश हो, फिर आप लोग एक महीने में बहुत अच्छी तरीके से वहां से कर सकते हो, इतना मुझे अच्छी तरीके से पता है, ठीक है। प्यारे साथी नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलेंगे।
एक और बात, उस किताब में SSC GD, SSC MTS, CGL, CPO, CHSL हो, दिल्ली यूपीएसआई तक के भी क्वेश्चन, बाहर कुछ जाना ही नहीं चाहिए, बाहर कुछ जाना ही नहीं चाहिए, सब कुछ मैं लेके आ रहा हूं, हर एक टॉपिक, चाहे कोई भी टॉपिक रीजनिंग का हो, ठीक है। चलो अब सही है, अब तो बता दो एक बार, ठीक है ना। अब अब आ जाओ आप लोग थोड़ा सा ओपन Dice कॉपी में लिख लो। मैंने कहा आप लोगों के लिए एक एक मैंने बोला ओपन Dice आप लोगों को हेडिंग लिखनी है। कुछ क्वेश्चन हम लोग यहां पर अभी सॉल्व करेंगे। हिंदी में हम इस ओपन Dice को कहते हैं खुला पासा। ओपन Dice को हम लोग कहते हैं खुला पासा। गौर से समझ लेंगे एक बार क्या हो सकता है, ठीक है भाई, ध्यान से समझना। तो मैंने आप लोगों से कहा कि यहां पर हम एक Dice बना देते हैं, यहां पर हम एक Dice बना देते हैं और गौर से समझना, इस Dice को ओपन Dice कहते हैं। मैं आपको क्वेश्चन डिस्कस कराऊंगा, एक बार गौर से सुनना। यहां पर यह पहला क्वेश्चन है, अभी यहां दूसरा बना रहा हूं। एक बार मेरे साथ साथ प्लीज आप इन आकृतियों को जरूर बना लेना मेरे प्यारे साथी, मेरे प्यारे साथी आप इन आकृतियों को एक बार जरूर बना लेना, उसके बाद सिखाना मेरी जिम्मेदारी है, आप सीखोगे, निश्चित सीखोगे। जल्दी जल्दी से बना लो भाई। एक बार सभी प्यारे साथी, अभी हम इसमें नंबरिंग भी करेंगे, नंबरिंग भी करेंगे आराम से, कोई भी परेशान होने की आवश्यकता आपको नहीं है। इसमें लिखेंगे चार दो एक तीन पांच छह, ठीक है। यहां पर हम लोग लिख रहे होंगे ए, यहां पर बी, सी, डी, ई और एफ, ठीक है। यहां पर हम लोग लिख रहे होंगे दो एक चार तीन छह पांच। यहां पर हम लोग लिख रहे होंगे star, dollar, percent, hash, at the rate और बराबर। यहां पर हम लोग लिख रहे होंगे चार, दो, एक, तीन, पांच, छह। यहां लिख रहे होंगे A, B, C, D, E और एफ। अब यहां पर एक बार सभी मेरे प्यारे साथी कॉपी पेन कमेंट सब कुछ रोक लेना और इन क्वेश्चनों को मेरे साथ एक बार डिस्कस कर लेना, गौर से सुनना और इनका फायदा क्या है वो सब भी मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से बताने वाला हूं। गौर से सुनो, मैंने आप लोगों से कहा मुझे अपोजिट निकालना है ओपन Dice में। सबसे पहली बात तो ये समझो, ओपन Dice में मानक पासा और सामान्य पासा जैसा कुछ नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है। मानक पासा और सामान्य पासा जैसा कुछ है ही नहीं। बस यहां एक बात ध्यान रखनी है, जब हम एक सीधी रेखा में चलते हैं तो, तो तीसरा वाला अपोजिट होता है। When we go straight line then every alternative letter opposite to each other. समझ में आई बात? सुनो ध्यान से कैसे। इन क्वेश्चनों को अभी हटा दो, बस ये बताओ मुझे, ये चार है, ये छह है, ये पांच है, यहां तीन है, यहां दो है, यहां एक है। पूरा ध्यान यहां पर रखना एक बार जो चीज मैं सिखाने वाला हूं। मुझे ये बताओ, अगर मैं चार से सीधा चलूं, चार से मैं सीधा चलूं तो ऊपर तो कुछ है नहीं, तो जाने से कोई फायदा नहीं है ना। मैं चार से सीधा चलूं नीचे को तो क्या मिला मुझे? छह मिला। अब मुझे ये बताओ, मैं चार से, मुझे चलना सीधा ही है, चार से छह मिला। अच्छा ये बताओ, अगर मैं चार से छह पे जाऊं और छह से तीन की तरफ चला जाऊं तो क्या मैं सीधा चल रहा हूं? यस और नो में जवाब देना। मैं चार से छह पे जाऊं और छह से तीन की तरफ चला जाऊं तो क्या मैं सीधा चल रहा हूं? सर फिर मैं सीधा कहां चल रहा हूं? फिर तो नो, बिल्कुल सीधा नहीं चल रहा मैं। तो ये चीज नहीं अप्लाई करनी, मुझे तो सीधा ही जाना है। सीधा जब भी नहीं है कि मैं चार से छह पे जाऊं, छह से दो पे जाऊं, तब भी सीधा नहीं है सर। सीधा जब है जब चार से छह, छह से पांच, इस तरीके से जाऊं, है ना। तो सुनो, एक छोड़कर जो भी अगला मिलता है, सुनो ध्यान से, एक छोड़कर जो भी अगला मिलता है वो ओपन Dice में अपोजिट होता है। जैसे मैंने कहा ये क्या है, चार, चार है ना, आप लोग सीधे चलो, चार से क्या मिला, छह, छह को छोड़ दो, छह को छोड़ दो, तो चार से छह को छोड़ दो, फिर क्या मिला, पांच, तो ये चार का अपोजिट पांच है। भैया अगला वाला छोड़ दो, उससे अगला वाला पकड़ लो, वो अपोजिट होगा।
मैंने कहा जैसे दो है तो दो से सीधे चलो, दो से सीधे चलोगे तो कौन मिलेगा? छह। छह को छोड़ दो, तुरंत अगला वाला तो छोड़ देना है। दो से छह को छोड़ दो, तीन को पकड़ लो तो दो का अपोजिट तीन हो जाएगा। छह से चलो, छह से चलो, पांच को छोड़ दो, एक पकड़ लो, छह का एक हो जाएगा। यही अपोजिट होते हैं। ओपन Dice में एक बार थम्स अप करके नहीं बताओगे कि भैया समझ में आ गई? जल्दी से सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताओ, क्या तुमको मेरी बात समझ में आ चुकी है? जल्दी से बताएंगे आ चुकी है ये बात समझ में। क्वेश्चनों को चुटकियों में सॉल्व करना शुरू करेंगे। यहां पर सभी प्यारे साथी एक बार गौर से समझेंगे, मेरे शेर मेरे वीर, देखो ध्यान से। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन, एक और बात, पहला करा रहा हूं तो तुम्हारा फोकस पहले पे होना चाहिए, ये नहीं कि भैया दूसरा तीसरा चौथा सबको कर लो। नहीं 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 नहीं, चेक करो यहां पे, यहां पर यह क्या है? चार, चार से चलना है, दो को छोड़ दो, एक पकड़ लो, चार का क्या हो गया? एक, ठीक है। दो से चलो, दो से चलो, एक छोड़ दो, तीन पकड़ लो, दो का क्या हो गया? तीन। पांच से चलो, दो छोड़ दो, छह पकड़ लो, पांच का हो गया छह। कोई भी समस्या है नहीं, मैं अच्छी तरीके से जानता हूं। आगे समझेंगे। मैंने यहां पर बोला ये जो ए है, यहां से बी को छोड़ दो, सी पकड़ लो, ए का अपोजिट सी होगा। बी से चलो, सी को छोड़ दो, डी पकड़ लो, बी का अपोजिट डी होगा। आगे बढ़ जाओ, ई का सी छोड़ दो, एफ पकड़ लो, ई का अपोजिट एफ होगा। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे समझते हैं। मैंने आप लोगों से कहा इसमें आओ, एक बार इसमें आओ, तो यहां पर मैं बोलूंगा आप लोगों से एक का क्या होगा? चार को छोड़ दो, तीन पकड़ लो। निश्चित रूप से एक का जो अपोजिट है वो तीन है। चार का क्या है? चार का तीन छोड़कर छह, अर्थात चार का अपोजिट छह होगा। अब मेरे मन में एक प्रश्न उठता है, गौर से सुनना, मेरे मन में एक प्रश्न उठता है कि यार यार ये जो दो और पांच बचे इनका क्या करूं, इनका क्या करूं? दो और पांच तो एक सीधी रेखा में नहीं है, दो से चल रहा हूं तो पांच तो ऐसे करके यहां पे है, सीधी रेखा में तो नहीं है, नहीं है तो क्या हो गया, नहीं है तो क्या हो गया? क्या आपका मन नहीं कहता कि और कोई बचा भी तो नहीं है? क्या आपका मन नहीं कहता कि और कोई नहीं बचा? तो जो बचे हुए हैं वो एक दूसरे के अपोजिट होंगे, होंगे जरूर होंगे। तो दो का अपोजिट पांच होगा, हमें करना पड़ेगा। बता दो, बात आई समझ में?
और दूसरी बात मैं तुम्हें एक आसान सी भाषा में समझाऊं तो मानक पासा ऊपर नीचे खिसकाया भी जा सकता है। ये पांच चाहो तो यहां ऊपर यहां भी शिफ्ट कर सकते हो, इस पांच को लिख के, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। पर मैं तुम्हें फालतू के झमेले में नहीं फंसाऊंगा, मैं तुम्हें टू द पॉइंट सीधी सीधी बात बताऊंगा जिससे आंसर करेक्ट करेक्ट जल्दी जल्दी आ जाए, ठीक है। दूसरी बात समझो, यहां पर समझेंगे, ये जो डॉलर है, डॉलर से परसेंट छोड़कर हैज पर आया, तो डॉलर से मैं यहां पर हैज पर पहुंच गया, बहुत सुंदर। परसेंट से कहां पहुंचा मैं, इसे छोड़कर एट द रेट पर, तो परसेंट का क्या आ गया, एट द रेट आ गया। परसेंट का क्या आ गया, एट द रेट आ गया। बचे ये दोनों, ये दोनों बचे, ये दोनों कह रहे हैं भैया हमको अपोजिट कर दो ना। मैंने कहा ठीक है सिमरन, जी ले अपनी जिंदगी, जा। स्टार और बराबर अपोजिट अपोजिट हो गए, कोई दिक्कत वाली बात किसी को नहीं होनी चाहिए। कोई भी समस्या है, अब जो तुम्हें समस्या आएगी, जो तुम्हें समस्या आएगी वो इन दोनों क्वेश्चन में आएगी, थोड़ी सी दोनों में नहीं आएगी, पहले में आएगी क्योंकि दूसरे को तो तुम खुद उड़ा दोगे। गौर से सुनना मैं क्या बताना चाह रहा हूं। मैं तुम्हें एक चीज कहना चाहता हूं, यहां गौर से सुनना। जब आप यहां पर अपोजिट निकालोगे तो दो का अपोजिट निश्चित रूप से तीन होगा, है ना। दो का अपोजिट निश्चित रूप से तीन होगा, इस बात में किसी को कोई भी संशय नहीं होना चाहिए। अब मेरी बात को सुनो बहुत ध्यान से। दो का अपोजिट तो तीन हो गया। अब मेरे दिमाग में एक सवाल आया, मेरे दिमाग में अब एक छोटा सा सवाल आया कि यार अगर दो का अपोजिट तीन है तो यहां पर तो चलो तीनों के तीनों अपोजिट जो जोड़े थे वो मैंने डायरेक्ट निकाल दिए थे पहले और दूसरे क्वेश्चन में। तीसरे और चौथे में एक का तीन हो गया था, चार का छह हो गया था, तो मेरे दिमाग ने कहा था यार दो और पांच बच रहे हैं वो भी अपोजिट ही होंगे। सेम यहां पर था कि ये दोनों अपोजिट थे, मेरे दिमाग ने कहा था स्टार और बराबर भी अपोजिट होंगे, मैंने किया, लेकिन यहां मेरा दिमाग फेल हो रहा है, यहां मेरा दिमाग फेल हो रहा है। तो अब यहां पर मुझे क्या करना है, मुझे यहां पर जैसे चार के अपोजिट निकालना है या एक के या पांच के या छह के, किसी भी नंबर के अपोजिट निकालना है। तो मेरी बात गौर से सुनना, एक नियम होता है, एक नियम होता है, नियम होता है जैसे आपको चार के अपोजिट निकालना है, नियम सुन लो, कभी भी ओपन Dice में दो अपोजिट के आपस में कोने नहीं मिलते। सुनो ध्यान से, मैंने क्या कहा, मैंने कहा ओपन Dice में कभी भी दो अपोजिट के आपस में कोने नहीं मिलते। ये कोने क्या होए रहे भैया, ध्यान से सुनो क्या है। मैंने कहा, मैंने कहा चार का पूछ रहा है, अगर तुमने चार का अपोजिट एक लगाया तो एक नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये चार का बॉक्स ये है और एक का ये, तो ये आपस में कोने ना मिल रहे, कोने मिल रहे हैं और अपोजिट के तो कोने ही ना मिल सके। हमने ये बात सीख ली, अपोजिट के तो कोने ही ना मिल सके। दूसरी बात सुनो, मैंने मैंने कहा चार का छह मान लूं, मैं अगर चार का छह मान लूं तो एक बात बताओ, दो का तो तीन है, दो का तो तीन है, और मैं चार का मान लूं छह, तो फिर फिर ये सवाल किल्ला किल्ला के कहेगा, चिल्ला चिल्ला के कि फिर एक का पांच मान ले। तो मुझे ये बताओ मैं एक का पांच कैसे मान सकूं, एक का पांच कैसे मान सकूं? एक और पांच का, एक का खाना ये रहा, पांच का ये रहा, ये तो जॉइंट बन रहा है, तो एक का पांच ना हो सके, एक का पांच ना हो सके तो चार का, चार का पांच होगा। बात आ रही है समझ में? तो एक छोटा सा प्यारा सा थम्स अप भेज दो कि भैया मेरी समझ में वो बात आ गई है जो तुमने मुझे यहां समझाई है, मैं बढ़िया तरीके से चीज समझ चुका हूं। एक बार मेरे सभी प्यारे साथी इस बात पर मोहर लगाएंगे, चार का एक क्यों नहीं हो सकता? चार और एक के खाने मिल रहे हैं, कोने मिल रहे हैं। चार का छह क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि दो का तीन बन चुका है, चार का छह बना दोगे तो मजबूरी फंस जाएगी कि एक का पांच बनाना ही पड़ेगा और एक और पांच बिल्कुल ना बन सके, क्योंकि एक और पांच के आपस में यहां कोने मिल रहे हैं। तो इसका मतलब सीधी बात है, चार का होगा पांच और एक का हो जाएगा छह। खूब देख लो, अब चार और पांच के कोने ना मिल रहे, एक और छह के ना मिल रहे, तू भी खुश मैं भी खुश, तू मुझे परेशान मत कर मैं तुझे ना करूं, ये वाली हिसाब पे न चलना पड़ेगा। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। तो यहां पर देखेंगे एक बार इसे, मैंने आप लोगों से कहा ये क्या है, बी, बी से सी छोड़ दो, डी पकड़ो एक बार, तो बी का क्या हो जाएगा, निश्चित रूप से डी हो जाएगा। मैंने आप लोगों से कहा ए का क्या है, ए का सोचो, ए का सोचो, ए का क्या है। मैंने कहा क्या सी होगा, ए का क्या है, क्या सी होगा? ना ना ना, बिल्कुल नहीं होगा, कोने मिल रहे हैं। ए का एफ होगा क्या? ना, ए का एफ बना दोगे तो सी और ई कैसे अपोजिट हो सकते हैं इसके, तो ये, तो ए का क्या हो जाएगा, कमेंट में बता दो प्लीज एक बार जल्दी से। ए का पूछ रहा हूं, केवल ए का, मैं केवल ए का अपोजिट पूछना चाहता हूं कि ए का अपोजिट क्या है, आप मुझे बताओ। ए का अपोजिट ई होगा, सबका जवाब सही है, और सी का अपोजिट एफ होगा। अपोजिट की टेंशन खत्म। अब देखो क्या धमाल मचाते हैं हम क्लास में। एग्जामिनर क्या पूछेगा, क्लोज Dice सीख लिया, ओपन Dice सीख लिया, क्या पूछेगा, close to open, open to close, भाई सब कुछ सीख लिया, बस क्वेश्चन आने दो सामने। अब देखो close to open, open to close कैसे उड़ाते हैं। क्वेश्चन ये है आपके सामने, ध्यान से देखना एक बार सभी प्यारे साथी, एक बार ध्यान से समझने की कोशिश करना। प्यारे साथी, ये जो लैंग्वेज है ऊपर छह के विपरीत क्या होगा, एक्चुअल में इस लैंग्वेज को हटा देना, ये कोई भी लैंग्वेज नहीं है, इस लैंग्वेज को हटा देना। एग्जामिनर ये जो क्वेश्चन है ये ऐसे नहीं है, एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ रहा है कि इस पासे का अध्ययन करो। लैंग्वेज जो है वो ध्यान से सुन लेना, लैंग्वेज ये वाली नहीं है, ठीक है, ये वाली लैंग्वेज नहीं है, लैंग्वेज ये है, लैंग्वेज ये है। एग्जामिनर कहता है, एग्जामिनर कहता है कि इस पासे का अध्ययन करो, ये कोई लैंग्वेज नहीं है, इसे हटा दो।
क्वेश्चन कह रहा है कि इस पासे का, इस ओपन Dice का अध्ययन करो और बताओ इनमें से कौन सा पासा, कौन सा पासा बनाया जा सकता है। ध्यान से देखना, मैं सबसे पहले क्या कहूंगा, मैं अपोजिट पर आऊंगा, तो बी का अपोजिट निश्चित रूप से डी है कि नहीं है? बी का अपोजिट निश्चित रूप से डी है कि नहीं है? मैंने कहा सी का अपोजिट निश्चित रूप से ई है कि नहीं है? सी का अपोजिट ई होगा और जो ए बचा है उसका अपोजिट एफ होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ए का अपोजिट एफ हो जाएगा। तो यहां पर जैसे ही हमने अपोजिट निकाले तो मुझे तुरंत एक चीज याद करनी है, चीज याद करनी है और वो चीज क्या है गौर से सुन लेते हैं। वो चीज है, मैंने कल की क्लास में तुमको एक बहुत ही प्यारी सी बात बताई थी, यहां पर देख लो, यहां पर चीज लिखी हुई है, पासे में कभी भी दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है और ना ही एक साथ छिपती है। पासे में कभी भी दो विपरीत सतह ना तो एक साथ दिखाई देती है ना ही एक साथ छिपती है। ये चीज मैंने आपको कल की ही क्लास में बढ़िया तरीके से डिस्कस करके पढ़ाई थी, सभी प्यारे साथियों को याद होगा, हाँ या ना? सभी को याद होगी ये चीज की नहीं कि भाई दो विपरीत सतह एक साथ ना दिखती है ना छिपती है, सबको अच्छी तरीके से आता है ये चीज, ठीक है। तो मैंने आप लोगों से कहा, मैंने आप लोगों से कहा जब दो विपरीत सतह एक साथ दिखती नहीं है तो ये बी और डी एक साथ क्या कर रहे हैं पहले ऑप्शन के अंदर। क्वेश्चन करने का इससे बेहतर तरीका नहीं है। मैंने कहा ये बी और डी क्या कर रहे हैं इस ऑप्शन के अंदर, जबकि दो अपोजिट एक साथ नहीं दिखते, बी का अपोजिट तो डी है, ये ऑप्शन चीख चीख कर कहता है मैं सही नहीं हूं। दूसरा, दूसरा यहां एफ डी और ए, तो भैया एफ और ए अपोजिट हैं, एफ और ए एक साथ क्या कर रहे हैं? ये दो अपोजिट एक साथ नहीं होते, इस बात को मैं जानता हूं, फिर क्यों, क्यों है ये एक साथ? गलत है। यहां पर समझो, मैंने यहां कहा डी सी एफ, तो डी यहां है, सी यहां, एफ यहां, हो सकता है सही हो, और ये डी सी ए, तो भैया सी और ई, सी और ई अपोजिट है, तो ये सी और ई अपोजिट है तो एक साथ नहीं होते, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर तीन सही है दोस्तों, इससे बेहतर कोई तरीका दुनिया में नहीं होता। अब सुनो अगली बात, जैसे ये क्वेश्चन है, लैंग्वेज ये वाली नहीं है, लैंग्वेज वही है जो मैंने अभी बताई है, ये दूसरे क्वेश्चन की चीजें यहां पर आ गई हैं। तो मैंने आप लोगों से कहा ये एक ओपन Dice दिया जा रहा है, क्वेश्चन कह रहा है वो ओपन Dice दिया जा रहा है, गौर से समझना, इस ओपन Dice में क्वेश्चन की बात करूं तो क्वेश्चन कहता है बताओ इस खुले पासे का अध्ययन करो, इस पासे के आधार पर इनमें से कौन सा पासा बनाया जा सकता है। सर तो प्यारे दोस्त आप बोलेंगे, आप बोलेंगे चार का जो अपोजिट है वो एक है, चार का एक है, दो का अपोजिट तीन है, दो का तीन है और पांच का अपोजिट छह है। कभी भी दो अपोजिट एक साथ नहीं आते, पांच और छह अपोजिट हैं, एक साथ आ नहीं सकते, चार और एक अपोजिट हैं, एक साथ आ नहीं सकते, तीन और दो अपोजिट हैं, एक साथ आ नहीं सकते। तो आंसर होगा डी ऑप्शन, दो चार छह, दो यहां है, चार यहां है, छह यहां है। बात समझ में आई कि नहीं आई? प्यारे दोस्तों, इसी चीज पर, इसी आधार पर हमें पढ़ाई करनी है। और मैं तुमसे एक चीज बड़ी स्पष्ट तरीके से कह देता हूं कि जब अगर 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 कंपटीशन के दौर में आ ही गए हैं, माता पिता को सपने दिखा ही दिए हैं, ध्यान रखना तुम्हें तुम्हें कोई अधिकार नहीं है उनको झूठे सपने दिखाने। मैं कह रहा हूं सपने हो सकता है एक पल के लिए झूठे हो भी जाएं, लेकिन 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 आपकी मेहनत इतनी होनी चाहिए कि किस्मत भी ये बात कह दे कि यार इस आदमी की मेहनत इतनी थी कि किस्मत बदल गई। मेरे प्यारे दोस्त, माता पिता ने आज तक आज तक हम उनसे यही तो कहते हैं कि कर दूंगा, कर लूंगा, ये सारी चीजें। इस बार अगर फॉर्म भरा है, मेहनत कर रहे हैं, बैच लिया है, या यूट्यूब पे फिर भी क्लास देख रहे हैं तो कोई नहीं, लेकिन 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 मम्मी पापा का नाम झुकना नहीं चाहिए। पता है तुम्हें, बहुत सारे लोग तुमसे ज्यादा तुम्हारे रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। तुम्हारे माता पिता फीस देते हैं, तुम पढ़ते हो, तुम्हारे गुरुजन तुम्हें पढ़ाते हैं, लेकिन जो पड़ोसी होते हैं, बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्र के बहुत सारे रिश्तेदार जो अपने देखने में लगते हैं लेकिन शायद अपने नहीं है, वो वो तुम्हारी नाकामयाबी का इंतजार कर रहे होते हैं। शायद तुम्हारे मुंह पर लगता होगा कि यार तू कामयाब हो जा, तुम्हें ऐसे दिखाने की कोशिश करते होंगे, लेकिन लेकिन हकीकत है कि वो दिल से चाहते हैं कि तुम फेल हो जाओ। तुम बहाने मत बनाना मेरे शेर की आज मैं बुखार आ गया, आज मैं वहां जा रहा हूं। रिश्तेदार भी यही चाहता है, पड़ोसी भी यही चाहते हैं कि तुम्हें बुखार आ जाए। हकीकत बता रहा हूं, तुम कोई नहीं चाहता कि तुम किसी दूसरे की औलाद से आगे बढ़ सको। मेरे प्यारे दोस्त, माता पिता को ये सपने दिखाए हैं, पूरे करने हैं। पापा ने पापा ने खुशियां देखी कहाँ है रे? मम्मी ने कहा, मां मम्मी ने कहाँ दुनिया देख ली? जिस दिन से शादी हुई, तुम्हारे तुम तुम हुए, तुम्हारा जन्म हुआ, उस दिन से तुमको तुमको ही तो तुमको ही तो वो आज तक कभी रेडी कर रही है, कभी कभी तुमको देखकर खुश हो रही है। तुम ही तो उनकी दुनिया हो भाई। एक बात ध्यान रखना, माता पिता को अगर सपने दिखाए हैं, पूरे करना हमारा फर्ज है, हमारा कर्तव्य है।
बहुत खुशी होगी उनको जिस दिन तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। तुमको राजा बेटा की तरह रखा है ना उन्होंने, तुमको हमेशा राजा बेटा की तरह रखा है, उन्होंने कभी तुम पर कोई जोर नहीं दिया। शायद हो सकता है कि तुम पढ़ते रहते हो और वो खेत पर चले जाते हो, मेहनत करते हो, सर पर गठरिया रखी हुई हो और एक पतली सी मेड़ के मेड़ पर वो चल कर आ रहे हो, ऐसे पैदल पैदल चलकर पैर फिसल जाता हो, वो गिर जाते हो। कभी कभी घर आकर तो तुमसे नहीं बोला ना कि आज मैं खेत पे गिर गया। पता है क्यों? क्योंकि उनको इस बात का पता है कि उनके बच्चे को यहाँ लगता है, और उनको इस बात का भी पता है कि जिस दिन रिजल्ट आएगा मेरा शेर, मेरा शेर मेरे सब दुख दर्द, बैंक का कर्ज, लोगों का बकाया सब कुछ चुका देगा। क्योंकि प्यारे दोस्त उनको लगता है कि तुम, तुम उनके लिए सब कुछ हो। पता है जब कभी जैसे एक छोटा बच्चा भी होता है ना, कभी तो तुम छोटे थे, जैसे स्कूल में टीचर अगर कह देता होगा ना कि पापा से कि आज तुम्हारा बेटा बहुत बढ़िया, तुम्हारे बेटा ने पोएम सुनाई, पहाड़े सुनाई, ये सारी चीजें, तो पापा बहुत जल्दी बहुत जल्दी स्पीड से साइकिल चला के मम्मी से जाके कहते हैं हमारा बाबू बहुत होशियार है, तो देखियो वो सब कुछ संभाल लेगा। कभी शायद तुमसे नहीं कहते। तुमने फार्म भरा है ना, मम्मी पापा को पता है कि जीडी की भर्ती आ गई है। ऐसा नहीं है उनको पता नहीं है कि जीडी की भर्ती आ गई है। और सच कह रहा हूं, वास्तविकता बता रहा हूं, जब जब पापा मम्मी से कहते होंगे दिक्कत मत ले, अब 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 बेटा पे ज्यादा काम मत करवाइयो, क्योंकि अब जीडी की भर्ती आ गई, इस बार इसका सिलेक्शन हो जाए, इसे पढ़ने को टाइम दे दियो। तो मम्मी क्या कहती है, बिल्कुल चिंता मत करो, दौड़ भाग के लिए जो दूध डेयरी पर जा रहा था उसे भी रोक कर अपने बेटा के लिए मेहनत करूंगी, सफल करना है इसे। तुमसे नहीं कहेंगे वो किसी चीज की। और शायद जिस दिन तुम्हारा रिजल्ट आएगा ना, तुमसे नहीं कहेंगे कि रिजल्ट आ रहा है, लेकिन आंखों में एक सपने लेकर बैठे होंगे कि शायद रिजल्ट पॉजिटिव ही आएगा, शायद हमारा बच्चा कामयाब हो जाएगा। ये सारी चीजें उनके मन में चलती रहती हैं कहीं ना कहीं। इस बात को आप लोग समझो प्यारे दोस्त। ये भी सच्चाई है कि जिस दिन आप लोग सफल होंगे वो पूरी दुनिया को जाके बताएंगे कि भाई आज हम बहुत खुश हैं, हमारा बच्चा सफल हो गया। मेहनत तुम्हें करनी है। बस मैं एक बात कह रहा हूं, जैसे जैसे तुम जवान होते जा रहे हो ना, मम्मी पापा बूढ़े होते जा रहे हैं। और ये बात भी ध्यान रखियो, हर खानदान में शेर पैदा होता है जो गरीबी रेखा को तोड़ के अमीरी रेखा पे लेके जाता है, वो शेर तुम्हें बनना है। किसी के लिए जिंदगी में कुछ करो मत करो, मम्मी पापा के लिए दो महीने दिन रात एक करके दिखा दो, इस बार सिलेक्शन लेके दिखा दो, ये दुनिया तुम्हारी होगी मेरे दोस्त। और जो यूं कहे मैं ना तू नहीं कर सकता, मैं कह रहा हूं पेपर दे के भी दिखाएंगे, सिलेक्शन लेके भी दिखाएंगे। और जो कहे मैं ना नहीं कर सकता, सबसे पहले मिठाई का डिब्बा उनके ही घर भिजवाएंगे। मेरे प्यारे वीर, इस सवाल का आंसर क्लास का हर मेरा शेर, और आज की क्लास कैसी लगी बता देना। हर एक मेरा शेर जरूर बताएगा कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। इस आकृति का, इस आकृति का अध्ययन करके बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। मैं करूंगा आपके ऑप्शन का इंतजार। क्लास कैसी रही एक बार हर एक बच्चे को कमेंट करके जरूर बताना है। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।